दोस्तों नमस्कार आज मैं आपके लिए एक नया साफ्ट्वर लाया हूँ सेलरी के ओपर है सबसे पहले तो मैं बलता हूँ आपको मेरा नाम विनोध है विनोध कमार और यह मेरी पहली वीडियो है सेलरी के ओपर है अपने आपसके लगी हूई मैं आपको यह बताता हूँ कैसे यूज़ करते हैं तो आएए यह है इसका इकाउन यह एक्सल 2013 में मना हुआ है विन्डू 8.1 पर इसके ओपर हम डबल क्लिक करते हैं दोस्तों यह दो बटन दे रखे हैं यह बटनों के ही ओप्शन से सारा काम करेंगे पहला बटन है उपन मी इसके अंदर यह हैडर्स है हैडर्स में छे ओप्शन है पहला वर्कर नेम्स है इसमें आप वर्कर्स की अंट्री करेंगे और उसके salary entry करेंगे, दूसरा है daily attendance लगाएंगे इसके अंदर workers की in time और out time, तीसरा है holiday, holiday छुटी वाले दिन, कोई भी हो छुटी, उस दिन उसके entry करेंगे, चोटा है salary payday, इसके अंदर workers की आप salary pay करेंगे, पांचवा है public holiday, इसमें आप देख सकेंगे, यह public holiday है, छटा है data clear, इसमें total data clear कर सकते हैं, तो आएए दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, कैसे use करते हैं, दोस्तों, इसके अंदर सबसे पहले हम worker names पे जाते हैं, और मैं आपको दिखाता हूँ, नीचे यह दे रखा है, combo box आई, इसके अंदर drop down यारो बनाओ, इस पे click करेंगे, इसमें workers की ID निकलाएगी, जो कि यहां पर enter है, 20 आदमों की हैं, आप इसके अंदर 20 workers का, काम कर सकते हैं, पहले worker के, पहले ID नमर दबाएंगे आप, इसमें आप worker के entry करेंगे, क्या नाम है worker का, worker का नाम है आशोक, salary उसकी है, 10,000 यहां से आप save दबाएंगे, यह उसके entry होगी, आशोक की, नमर दो दबाएंगे, यहां पर आप उसके entry करेंगे, नई workers की, यहां worker की entry करेंगे, 12,000 रुपे, यहां से आप save कर देंगे, यह दो workers की आपकी entry हो जाती है, पहला worker है अशोक, जो GB1, ID नमर है, 10,000 रुपे salary है उसकी, दूसरा है GB2, रजेश नाम का है, 12,000 रुपे salary है उसकी, आईए मैं आपको दिखाता हूँ इसकी, इंट्री कैसे करने है, daily attendance की, यह daily attendance यहां entry होगी आपकी, देखें, मैं जड़ा cursor लेके जाता हूँ ओपर, यह देखें, नीचे ओपर नीचे आ रहा है, पीले रंकी पट्टी है, enter daily working time, तो यह window खिल गई आपके लिए, इस window में दोस्तो, सबसे ओपर store है, data salary है, data, इसका मतलब यह बटन दे रखे हैं मैंने, इसके अंदर, आप इसको दबाएंगे, तो किसी भी sheet के ओपर जा सकते हैं, देखने के लिए, दूसरा है दोस्तो, यह जो है, इसके अंदर जो भी entry करेंगे, वो current entry दिखा देगा कि आप कितने entry कर चुके हैं इसके, और तो कौन से number के entry चल रही है, इसके अंदर total entry दिखाएगा आपको, जो entry हो चुके हैं, नीचे जो पिले रंग की पट्टी है, इसके अंदर आपको दिखाएंगा, यह आपको दिखाएदेगा, next entry करेंगे आप, तो आएए दोस्तो, मैं दिखाता हूँ कैसे, हमने दो workers के नाम entries के थे, GB1 और GB2, उससे पहले मैं यह बताता हूँ, जो भी entry करेंगे, इसके अंदर उसका data आपको दिखेगा, जब भी आप जिस भी worker का ID डालेंगे, उसका यहाँ पर नाम आजएगा, salary आजएगी, टोटल उसका data आपको दिखाएदेगा, तक क्या-क्या, उसका देना लेना है, जैसे कि अब मैं number 1 तबाता हूँ, तो आपने दिखा होगा, अशोग नाम का worker है, उसके 10,000 पर salary है, यह अभी सब 00 है, जो absent है, उसकी 31 है, यह इसके अंदर inbuilt है, जैसे आप entry करेंगे, इसकी 30 रह जाएगा, दूसरी entry करेंगे 29 रह जा जाएगी, प्लस उसकी salary बनते जाएगी, इसी से calculate होजाएगा अपने आप, तो यहां से आप tap दबाएंगे, अपने keyboard से, और यह आप दूसरे combo box में आगे, फिट tap दबाएंगे, इसमें आप, सुबह वरकर कितने बज़े आता है, उसका time entry करेंगे, अपने keyboard से 9, 9 बज़े आता है, जैसे भी हो मतलब आप देख सकते हैं, कि वो आपके timings क्या है, 8 बज़े का है, 6 बज़े का है, 7 बज़े का है, उसी time से आप tap दबाएंगे, अब वो 50 से छुटी करके कितने बज़े जाता है, आप जितने बज़े भी जाएंगे, उसका automatically, over time भी 7 में calculate हो जाएगा, वो मैं आपको आगे बताऊंगा, आप कितने घंटे की payment करते हैं, अपने worker को, उसमें से उतने घंटे की payment निकाल करके, over time में add कर तो दोस्तो ये शाम को जाता है, पांच बज़े, या साड़े पांच बज़े, आप अपने keyboard से down arrow दोबाएंगे, तो ये साड़े पांच बज़े चला गए, दोस्तो अगर वो कुछ payment advance लेता है, समझ लिए पचास बे लेता है, हमां पचास बे लिखेंगे, यहां को remarks देना चाहते हैं, ABCC कुछ भी लिख दीजिए, जो भी आप remarks देना चाहते हैं, मैंने बस ऐसे लिखते है, ABC, आप अपने tap दबाएंगे, और enter दबाएंगे, यह आपकी पहली entry हो गई, यहां पर भी दिखा रहा हूँ, GB1 की सुबह 9 बज़े, शाम को शाड़े पांच, और यहां आप देख सकते हैं, GB1, एंट्री सुबह 9 बज़े, तो दोस्तों, आप देखेंगे कि यह GB1 है, यहां भी GB1 है, इसका मतलब क्या है, इसका मतलब यह है, कि आप ध्यान से गोल करना कि GB1 के अंदर एक 1 और आयो है आगे, इसका मतलब यह पहली तरीक हो गई, जब आपने एं एक वोड से डाउन एरो दबाएंगे, तो दो तरीक होगी, आईडी उसकी वही है, उसी आईडी में दो तरीक को आप, दूसरी दो तरीक के एंट्री करेंगे आप, अब आप टैप दबाएए, सुबह कितने बज़े आया, 9 बज़े, 5 मिन पर आया, 10 मिन पर आया, उसके बा एक पचास रुपे उसके एडवांस थे, एक डिलेट करेंगे, टैप दबाएंगे, यह इसका रेमाक्स था, यह भी अडिलीट कर देंगे, टैप दबाएंगे, से पहेंगे, यहाँ पर एंटर दबा देंगे, आप देखिए उपर, यह दो दूसरी एंट्री हो गई, डाल सकते हैं, इस तरीके से दोस्तों आप अपनी एंट्री इसके अंदर करेंगे, अगर आप से कोई गलत हो गई है, आप यहां पे क्लिक करेंगे, यहां रिमूव दबाएंगे, तो यह रिमूव हो गई, तो दोस्तों, अब आप दुबारा, यहां पर आएंगे, फिर दो त नमबर के एंट्री हो गई फिर दौरा इतनों बजे आ गया इस तरीके से आप एंट्री कर सकते हैं और दोस्तों यहां पर आप देखेंगे अभी कुछ नहीं है सिर्फ वही है आप क्या करेंगे निक्षे जाएंगे यहां हिसाब देखना जाते हैं तो दौरा क्लिक करेंगे आप उसके उपर आप जीवी बन के उपर तो उसका आपको दिखाई देजाएगा कि टोटल इसका ओवर टाइम है तीन घंटे का क्यूंकि उसने नो बजे से लिए इसके अंदर आठ घंटे की टाइम फिल्ड किया हुए मैं आगे आपको दिखाऊंगा वह कितना भी टाइम आठ गंटे के साब से इसमें आदे घंटे का लगए है जो इसके अंदर इन ब्ल्ड कर सकता है वह भी टाइम कर सकते हैं कितने घंटे का लॉंज टाइम है तीन घंटे का उसका आवर टाइम हो गया अभी इसकी च्छुट्टी वाले दिन कोई एटेंडेस नहीं थी टोटल टाइम हो गया अगर उसकी फोलिटी दिन दिन वाले कि जैन कोई लगी होती टेंडेस तो उसके साथ यह प्लस करके यह आ ज पैसे बन गए, यह उसने अपने आप calculate कर लिया है, over time उसका है, 8 तीन घंटे का, उसके over time के पैसे अलग लग गए, holiday दिन वाले दिन इसके कोई time नहीं था, उसकी payment नहीं है, total उसके 848 रुपे 21 पैसे बन गए, उसने 50 रुपीज एडवांस लिये थे, less करने के बाद 798.21 रह तो दोस्तों इस हिसाब से उसकी यह payment लगई, ऐसे ही आप holiday दिन वाले entry करेंगे, वह आपको ऐसे ही entry करने है, उसके बाद आप आप आजए salary paid, तो दोस्तों यह आप जैसे मैं बताता हूं आपको इसके अंदर जो है, holiday जो चुट्ती होती है, Sunday, Monday, Tuesday, area के साब से, जिस दिन चुट्ती है, आप उसकी attendance उसे दिन अगर वो worker काम करता है, extra day लेकर, तो उसकी attendance यहाँ लाएंगे, तो उसके भी पैसे अपने आप जुड़ जाएंगे, यहाँ पर आप salary pay करेंगे, salary कैसे pay करेंगे, मैं आपको दिखाता हूं, हमने एक worker का नाम entity किया था, जिसके अंदर ह GB1 पे अशोक है, दूसरा हमने राजेश था, अभी उसके हमने कोई attendance नहीं लगाई, यहाँ भी आ गया हूं, 798 रपे किस पहे देने हैं हमने इसके, पहला सबसे पहले तो यह है कि आप कुम से यह देखिए, select ID number and paid the payment, और enter the date, month, hours, hours का मतलब यह है, कि सबसे पहले तो आपने इसकी payment देनी है, जैसे यहाँ से entry करेंगे, और कौन से महीने का हिसाब बना रहे हैं, कौन से महीने का हिसाब के अंदर आपने यहाँ date entry करनी है, आप देखिए, कि यह महीना है, समझ दीजिए, February का, दूसरा महीना, पहली तरीक, क इसके बाद year, 2000 पर 15, आप इस महीने में 28 दिन होते हैं, तो दोस्तों 28 देजिए, आप अपने इसाब से calculation कर सकते हैं, आप कितने दिन के हिसाब से आप payment देना चाहते हैं, और यहाँ पर आप कितने गंटे की payment देते हैं, मैंने आपको पहले बोलता पीछे कि मैं आपको आग यहाँ आप एंटर करेंगे, तो यह इसने calculate कर दिया, ठीक है दोस्तों, यह था दूसरे महीने का साब, अब मैं आपको दिखाता हूँ, एक मिनट के लिए तीसरे महीने का साब, यहाँ पर आपने देखी payment 798 रपे 21 पैसे, यहाँ लगाएंगे तीसरा महीना, और दिन है ती 31 दिन, आप 31 दिन से calculation करेंगे, आठ घंटे के पैसे है, तो पहले देखी आप 760 रपे रहागे, उसके पहले 700 कितने थे, ठीक है दोस्तों, तो अब जो है आपने उसकी जैसे महीना खतम हो जाता है, उसकी आपने payment करनी है, यहाँ उसने 50 रपे advance ले रखेंगे, आप पे करे GB1 पे हमने हिसाब किया था, अशोग नाम का लड़का है, वरकर है, साथ सो सोलर रपे तेरह पैसे, और दोस्तों, आप इसको save करेंगे, और देखिए, यह 00 हो गया, payment paid होगी, इस तरीके से आप उसकी payment करेंगे, आप total भी देख सकते हैं, नीचे सारे वरकर्स की total कितनी payment देने हैं, मंत में जाकर के, पुरा detail आपको दिखाई देगी, total दिखाई देगा सबका, अब आप आजाएगे, public holiday, इस जगे आप देख सकते हैं, public holiday कितने हैं, यहां दिखाई दे जाएगे आपको, इस दिन क्या था, चार्ट जनवरी को, 26 जनवरी को, 26 जनवरी रिपब्लिक ने था जैसे, 6 मार्च को क्या है, holy, 28 मार्च को क्या है, राम नम्मी, तो इस तरीके से आप इसकी holiday देख सकते हैं, public holiday, अब आप आजएगे, data clear पर, और दोस्तों मैं दिखाता हूँ, data clear दो तरीके से होता है, एक त नम्मर पर, तो मैं आपको पहले दो नम्मर के entry clear करके दिखाऊंगा, दोस्तों, आप दो नम्मर पर जाएंगे, तो यहां पर इसको delete कर देंगे, और इसको भी delete कर देंगे, तो यह आपकी delete हो गई, खाली, एक इपर कर रहेगा, और दोस्तों, अगर आपने data clear करना है, सारा का सारा ही तो कैसे करेंगे आईए मैं आपको दिखाता हूं यहां पर आपके एंट्री चल रही है शीट के उपर मैं शीट पर आ गया डाटा डेली जो अटेड़नेस लगाते हैं वो यहां लगते हैं अगर आपके पास 20 आदमियों की वरकर्स की अपने एंट्री करनी है तो 20 ग्रb Boyd सब्सक्राइब और迎 यहां से भी आपकी ऑफटाम लगेगा तो यहां से भी खाएगी और यहां से भी च्किलीर होगी आप यहां गए कि अब दिखेंगे आप यहां पर अगर रहें शेवाट्री इयां दॡ़नों किशीट पर क्लीर हो गई है और्प आईए दोस्तों मैं आपको दूसरी जगे दिखाता हूं ला करके मैं एक मिन पहले आपको दिखा दूँ ये एंट्री तो क्लियर होगी पर जो आपने पेमट पे करी उसमें से आपका लेना देना देखो बैलेंस रह गया ना अभी ये पेमट आपकी रह गई ये हमने इसलिए छोड़ा हूए है कि ये आपकी मर्जी से होगा आपने नेक्स्ट मंत का कोई इसाब बनाना है तो आपको ये मलूम रहेंगा कि मैंने इसको ये पेमट दी है ये रट्र कर क्लियर हो जाएगा तो आप देखने पाएंगे इसको पिछले मंत में हमने कितनी पेमट दी थी तो इसलिए हमने इसको छोड़ा है अब इसको आप बड़े ही ध्यान से देखने के बाद फिर क्लियर करेंगे वो कैसे अब मैं दिखाता हूँ आपको कैसे वो एंट्री इस जगे है अब आपकी इच्छा है कि मेरा इसाफ क्लियर है आप यहां से इसको भी क्लियर कर देंगे तो देखी यहां से क्लियर हो गया और आप यहां से भी देख सकते हैं तो दोस्तों यह इसी साफ से आप इसका यूज़ कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे यह मेरा जो मैंने सॉफ्टर बनाया है तो प्रिपया लाइक किजिए मैं आपको अपना इमेल आईडी देता हूँ अगर आपने सॉफ्टर आपको चाहिए तो किर्पया मुझे मैल कीजिए मैं आपको अपना मेल आईडी देता हूँ यह दोस्तो मेरा मेल नमबर मेल आईडी है vinod1961.vb at the rate gmail.com ठीक है दोस्तो गुड़ नाइट अगर आपको यह पसंद आए तो किर्पया लाइक किजिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद झाल